हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं एक शेयर से रिलेटेड जिसका नाम है Reliance Infrastructure Ltd. शेयर के बताने के पीछे का रीज़न क्या है, क्या पूरा का पूरा यहाँ पर प्रोसीजर है, क्या है इस पर्टिकुलर शेयर से रिलेटेड, वो मैं आपको यहाँ पर बताता हुआ नजर आऊंगा। ठीक है, कभी ये शेयर यहाँ पर आप देखोगे तो पच्चीस छब्बीस सौ रुपये पे चलता था, आज केवल और केवल वन सिक्सटी थ्री रुपीज़ पर मिल रहा है। फिफ्टी टू वीक हाई की बात करें तीन सौ रुपये था, अभी वन सिक्सटी थ्री पे चलता है, तो लगभग लगभग फिफ्टी परसेंट की गिरावट यहाँ पर हो चुकी है। ठीक है, तो इस शेयर को बताने के पीछे क्या क्या रीज़न है उससे रिलेटेड बातें करेंगे, टेक्निकल फंडामेंटल सब जानेंगे। बट उससे पहले हमेशा की तरह रिक्वेस्ट हो रहेगी कि आप हमारे channel I am Smallcap Investor को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करनी है और चीज़ों को सीखने में फोकस करना है। सीखना किस तरीके से, सबसे पहले वीडियो जाके एक एक करके वीडियोस को जाके देखिए, आपको बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर पता चलती हुई नजर आएगी। बट बारीकियाँ सीखनी है, क्यों? क्योंकि आठ मिनट के वीडियो में बारीकियाँ नहीं सिखाई जा सकती। तो बारीकियाँ सीखनी है तो पूरा एक कोर्स है जो कि लगभग बीस से पच्चीस दिन का कोर्स है, जो आप एक आर की पर, पर डे क्लास लेके यहाँ पर सीख सकते हैं। Double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दो नंबरों को सेव कर लीजिए। Basics to advance technical research, fundamental कब लेना है कब बेचना है, क्यों क्या कैसे के जवाब आपको इस पर्टिकुलर कोर्स में मिलते हुए नजर आएंगे। पच्चीस हजार रुपये का कोर्स है, थ्री मंथ्स की हैंड होल्डिंग है, strategy use in stock market, online note सब कुछ दिया जाता है। एक बार कोर्स कंप्लीट हुआ फिर पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं है। सिंपली आपको क्या करना है, छह महीने से एक साल का एक्सपीरियंस लेना है ऑन the basis of जो भी पढ़ाया जाए। इसके अलावा काम करना चाहते हैं साथ में तो भी इन नंबरों पे नोट करके आप हमारे साथ काम भी कर सकते हैं। बात करते हैं Reliance Infrastructure Ltd की, तो जैसे कि मैंने बताया ये कभी शेयर छब्बीस सौ रुपये का हुआ करता था, आज वन सिक्सटी थ्री रुपीज़ पे चलता हुआ नजर आता है। तो कंपनी करती क्या है, देखिए, is one of the largest infrastructure companies engaged in the developing infrastructure project through various speciality, uh, per, uh, special purpose vehicles, uh, in ser-, several sectors such as power, roads, metro rails and airport infrastructure, space and the defense sector. तो हम बात करें तो ये कंपनी क्या है, इंफ्रास्ट्रक्चर का एक बहुत बड़ा नाम है। ठीक है, एज वेल एज हर तरीके के जो प्रोजेक्ट होते हैं उसे बनाने में काम करती हुई नजर आती है। Is also also a leading utility, uh, utility company having a presence across the value chain of power business, है ना। तो पावर से रिलेटेड भी यहाँ पर इनका काम है जो कि आप यहाँ पर जाके देख सकते हैं। आप एक बार इनके, अ, वेबसाइट को विजिट करके इनकी energy segment, infrastructure, ENC, defence, ये सारी सेक्टर को यहाँ पर जाके एक बार देख सकते हैं, समझ सकते हैं कि कंपनी एग्जैक्टली किस तरीके से यहाँ पर, अ, क्या काम करती हुई नजर आती है, वो आपको यहाँ पर सब में आता हुआ नजर आएगा। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं और थोड़ा फाइनेंशियल्स की तरफ ध्यान दे देते हैं, तो आपको पता चलेगा मार्केट क्या तो छह हज़ार चार सौ।
करोड़ रुपए की कंपनी है। तो 6455 करोड़ मतलब स्मॉल कैप, स्मॉल कैप की बात करूँ तो दो चीज़ों को हमेशा याद रखिएगा। सबसे पहले हमारी एक्सपर्टीज इसमें है, है ना। हाँ, I am Smallcap Investor, इसलिए नाम भी हमारा है, क्योंकि हम छोटे-छोटे शेयर से रिलेटेड बातें करते हैं। बाकी दूसरा कि जब भी स्मॉल कैप की बात हो तो याद रखिए, जब शेयर भागते हैं तो आपको मल्टी बैगर रिटर्न दे के जाते हैं, बट जब शेयर गिरते हैं ना तो इसी तरीके से गिरते हुए भी नजर आते हैं। तो सही टाइम पे बेचना और सही टाइम पे लेना, ये दो अलग-अलग चीज़ें हैं, इन्हें हमेशा आपको ध्यान में रखना है। और वो कैसे कर सकते हैं, वो हमारे कोर्स की हेल्प लेके आप उसमें पारंगत हो सकते हैं। सीखने से सब कुछ आपका सॉल्व होता हुआ नजर आएगा। देखिए, बुक वैल्यू 242 रुपीज़ की है, मतलब क्या है कि अंडर वैल्यू स्टॉक यहाँ पर नजर आता है, ठीक है। 10 की फेस वैल्यू यहाँ पर ही दिखाई देती है। और ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन की बात करें तो 36% का है, जो कि लास्ट क्वार्टर का था। सेल्स ग्रोथ भी होती हुई नजर आई है। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और कंपनी के नंबर्स पे थोड़ा सा नजर डालते हैं तो आपको समझ में आएगा कंपनी के नंबर्स अच्छे खासे बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं, ठीक है। बीच में कभी ज़्यादा हो जाते हैं, कभी कम हो जाते हैं, बट स्टिल यहाँ पर आपको समझ में आएगा कि क्वार्टरली बेस पे तो गिरावट आती हुई दिखाई दे रही है, बट ईयरली बेस पे कंपनी का परफॉर्मेंस ठीक ठाक नजर आता है। कंपनी ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की बात करें तो यहाँ पर लगभग लगभग अच्छा खासा ऑपरेटिंग प्रॉफिट यहाँ पर दिखाई देता है। मार्जिन भी आप देखेंगे तो यहाँ पर कंपनी कहाँ 7% का मार्जिन था, वहाँ 12%। रिजल्ट की बात करें, ये लास्ट क्वार्टर के नंबर्स की बात कर रहा हूँ, अभी रिजल्ट आए नहीं है, बट जो रिजल्ट आएंगे तो मुझे पता है कि रिजल्ट शायद अच्छे आते हुए, इसके चांसेस है कि बहुत अच्छे रिजल्ट आते हुए दिखाई दे, ठीक है। और कंपनी अच्छा खासा प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट तो मुश्किल आएगा। क्यों नेट प्रॉफिट की बात करें तो कंपनी के ऊपर डेट बहुत ज़्यादा है। यहाँ पर देखिए इंटरेस्ट में ही ये कंपनी बहुत ज़्यादा पैसा देती हुई नजर आ रही है। यहाँ पर आप देखिए बोरोइंग तो लगभग 10,000 करोड़ के आसपास की बोरोइंग कंपनी के ऊपर यहाँ पर नजर आती है। तो नेट प्रॉफिट तो घाटे में रहेगा, बट ऑपरेटिंग प्रॉफिट अच्छा खासा प्रॉफिट में आता हुआ दिखाई दे सकता है। तो इस शेयर की तरफ हमें क्या करना, नजर दिखानी है। इसके अलावा हम बात करें प्रॉफिट एंड लॉस की, अगर ईयरली बेस में हम देखें तो ईयरली बेस पे जहां पर लगातार गिरावट हो रही थी, अब धीरे धीरे करके है ना वही 17 करोड़ से 19 से 22 करोड़ तक ये पहुंचते हुए नजर आया। तो मुझे लगता है कि यहाँ पर वो एरा दोबारा आ सकता है जो एरा यहाँ पर कभी हुआ करता था, ठीक है। समझने की कोशिश करिएगा इस चीज को। कंपनी अच्छा खासा प्रॉफिट दिखा रहा था, बाद में बीच में यहाँ पर घाटा आता हुआ दिखाई दे रहा है लगातार, ठीक है। उसके पीछे का रीजन मैं बता चुका हूँ कि कंपनी के ऊपर बोरोइंग की बात करें तो बहुत ज़्यादा यहाँ पर बोरोइंग है, इस वजह से ही ये सारा का सारा आंकड़ा आता हुआ दिखाई दे रहा है। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे तो रिजर्व्स कंपनी के पास है 9,000 करोड़ के आसपास के, जो घटते हुए नजर आ रहे हैं, जो कि अच्छी बात नहीं है, बट साथ में बोरोइंग भी घटती हुई नजर आ रही है, जो कि पॉजिटिव बात यहाँ पर नजर आती है। वर्किंग प्रोग्रेस में 1000 करोड़ रुपए इन्वेस्टमेंट अच्छा खासा है। कैश की बात करें वो भी यहाँ पर ठीक ठाक नजर आता है और पॉजिटिव कैश फ्लोज कंपनी के पास है, ये एक अच्छी बात है। प्रमोटर्स की होल्डिंग की बात करें तो लगभग 16% की होल्डिंग है, ठीक है। उसमें भी यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि 16% R I S S C S E E Infinity Private Limited के पास है। इसके अलावा एफ I S की बात करें तो एफ I S कहाँ जहाँ पर 1% हुआ करते थे वहाँ पर इसे बढ़ा बढ़ा के लगभग 12% तक लिया है। सेम डीआईएस की बात कर रहे हो, डीआईएस के पास केवल और केवल टू परसेंट की हिस्सेदारी रही है, घटती हुई नजर आई है। और यहाँ पर पब्लिक की बात करें तो पब्लिक के पास हिस्सेदारी घटती हुई नजर आई है, 69% की हिस्सेदारी है। बट उसमें भी आप देखेंगे तो बड़े-बड़े रिलायंस कमर्शियल फाइनेंस के पास 11% है ना। यहाँ पर मैथ्यू सायरे की, की बात करें 3.49%, यहाँ पर देख सकते हैं अलग-अलग लोगों ने, बड़ी-बड़ी कंपनीज ने यहाँ पर हिस्सेदारी ले रखी है। और एक नाम और है VIJAY KEDIA SIR की, जो KEDIA SECURITIES प्राइवेट लिमिटेड है, उनके पास भी लगभग 1% की हिस्सेदारी इस पर्टिकुलर क्वार्टर में होती हुई नजर आई है। मतलब क्या है, मतलब ये है कि धीरे-धीरे थोड़ा-थोड़ा माल करके यहाँ पर इनका उठाया गया है, इसलिए अब यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि 1% की हिस्सेदारी इनकी बढ़ती हुई नजर आई है। ब्लॉक डील में केवल यही नजर आता है कि जो मैंने अभी नाम दिखाया था उन्होंने दो जन को यहाँ पर अच्छे खासे शेयर लगभग one point one, one two percent की हिस्सेदारी यहाँ पर बढ़ाते हुए नजर आए। अब बात करते हैं यहाँ पर और चीजों से रिलेटेड, किससे रिलेटेड, चार्ट से रिलेटेड। चार्ट क्या कहता हुआ नजर आ रहा है, बट उससे पहले हमेशा की तरह रिक्वेस्ट रहेगी कि I am Smallcap Investor channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग के रिकमेंडेशन है नहीं, चीजों को सीखने पे फोकस करो। सीखने का तरीका मैं आपको बता चुका हूँ क्या करना है और साथ में काम करना है, तो इन्हीं नंबरों को नोट करके सीखने के साथ साथ काम भी हमारे साथ कर सकते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। <clears throat> देखिए शेयर ने एक अच्छी खासी तेजी दिखाई, आप देख सकते हैं बीच में गिरावट होती रहती है, वो एक पार्ट ऑफ द गेम है, है ना। बट यहाँ पर आप देखोगे लगातार एक अच्छी खासी तेजी होती हुई नजर आ रही है और शेयर तीन सौ रुपये से लगातार गिर के यहाँ पर 162 तक आता हुआ दिखाई दिया है, ठीक है। एज सच मुझे यहाँ पर आप देख पा रहे होगे कि शेयर में लगातार गिरावट जरूर हुई है, बट यहाँ पर जो चीज मुझे दिखाई दे रही है ना, वो चीज आपको शायद जब आप कोर्स करोगे ना आपको समझ में आएगा, ठीक है। गिरावट जरूर हुई है बट इस गिरावट में जान नहीं है, ठीक है ना। तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है और कि यहाँ पर अच्छे खासे शेयर भागते हुए नजर आते हुए दिखाई दे सकते हैं, ठीक है, आने वाले टाइम में। तो आप क्या कर सकते हैं, अ, अभी कंपनी के रिजल्ट आने वाले हैं, उनकी तरफ आपको क्या करना है, गौर फरमाना है, ठीक है। और अगर कोई अटेम्प्ट भी करना चाहता है, क्योंकि मुझे यहाँ से लग रहा है कि शायद एक छोटी मोटी तेजी हो सकती है और यहाँ पर रिस्क लिया जा सकता है, बट अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करके ही आपको जो भी करना है खुद करना है, किसी के कहने मेरे कहने पर नहीं लेना है। एक छोटा सा स्टॉप लॉस अगर लगाया जाए जो कि कितना वन फिफ्टी, अ, सिक्स रुपीज़ का आता है, ठीक है, वन सिक्सटी टू पे चल रहा है, मतलब छः रुपये की एक रिस्क होगी, ठीक है। और छः रुपये की रिस्क लेके अगर कोई यहाँ पर लॉन्ग करना चाहे तो मुझे लगता है कि, अ, शॉर्ट टर्म में एक अच्छे खासे गेन, जैसे कि मैं बता रहा हूँ कि इस क्वार्टर के रिजल्ट अच्छे आ सकते हैं, तो 27% के गेन आ सकते हैं। और जिस दिन ये 27% भागेगा उस दिन ये शेयर, अ, तीन सौ रुपये तक भी जाता हुआ नजर आएगा। और अगर कंपनी अच्छा खासा परफॉर्मेंस करके दिखा दे, है ना, 3 4 5 क्वार्टर, तो मुझे लगता है कि ये शेयर धीरे धीरे करके 300 नहीं, जो इसके प्रीवियस हाइज थे ना, है ना, यहाँ पर आप देखिए निकलता हुआ नजर आ रहा है, यहाँ तक पहले 600, फिर 800, ठीक है ना, फिर यहाँ पर 1200, 1300, और ये जर्नी भी तय कर सकता है 2600 रुपए की, कोई बड़ी बात नहीं है। बट कंपनी को यहाँ पर अपने आप को प्रूव करना होगा। घाटा यहाँ पर, अ, जो इनका बोरोइंग है वो धीरे धीरे कम हो रही है, जो कि पॉजिटिव बात यहाँ पर नजर आ रही है, ठीक है ना। तो अगर ये कम हो जाती है कहीं ना कहीं इनका वैसे तो ये प्रॉफिट में दिखाई देते ही है, बट इसकी वजह से जब यहाँ पर इंटरेस्ट नहीं पे करना होगा तो यहाँ पर भी प्रॉफिट में आते हुए दिखाई दे जाएंगे। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है। वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को हिट करना, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन करना और इन नंबरों को नोट करके साथ में कोर्स और काम कर सकते हैं। Thank you so much, God bless.